One welcome back to own channel the financial literacy. मैं हूं आपके दोस्त राधी। सो इस वीडियो में हम दी बेस्ट एनालिसिस करने वाले हैं। हमेशा की तरह कुछ नई चीज़ें सीखेंगे जो आज प्राइस में हुआ और जो आज हमें प्राइस सेक्शन ने सिखाया। प्लस में कल के लिए हमारा क्या व्यू रहता है, क्या हम एनालिसिस करते हैं basis some indicators and price action, वो सारी चीज़ें हम इसमें कवर करने वाले हैं। प्लस में इससे पहले अगर आप जाके आज टेलीग्राम पे भी देखोगे तो जो कुछ अपडेट्स दिए गए थे और जो हमारा पेड चैनल है ईओडी, जिसमें हम बहुत सारी चीज़ें सीखते रहते हैं, उसमें कुछ ट्रेड्स लिए गए थे, वो सारी चीज़ें आज हम रिव्यू करेंगे ताकि आपको भी समझ में आए कि लाइव मार्केट में हमने किस तरीके से एग्जीक्यूट किया और कितने रिटर्न्स हमें मिले हैं। ठीक है, तो पब्लिक चैनल का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप ज्वाइन कर सकते हो। One more update, we are trading forex as well. अभी टेन के बाद हम यहाँ पे ट्रेड करते हैं फॉरेक्स। ठीक है, almost nine thirty to ten thirty to eleven तक हम ट्रेड करते हैं। उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा फॉरेक्स ग्रुप का। वहाँ पर हम मेनली बिटकॉइन ट्रेड कर रहे हैं, सीख रहे हैं इस टाइम पे, कम्युनिटी अभी ग्रो ही कर रही है, तो वो भी आप वहाँ पे स्टार्ट कर सकते हो। प्लस में विच ब्रोकर इज बेस्ट वो भी वहां पर दिया हुआ है। अब यहाँ पर आते हैं और स्टार्ट करते हैं आज का एनालिसिस। मॉर्निंग में सबसे अच्छी चीज़ तो आपको एक कॉट मिलता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि स्टार्टिंग में कुछ एक इंस्पिरेशनल कॉट आपके पास होना चाहिए पूरा रन ड्राइव करने के लिए। देन द थिंग इज कि यहाँ पर ईओडी में पहले ही ये चार्ट शेयर हो जाता है, जिसके बेसिस पर हम जो ट्रेड है वो ले रहे होते हैं। अगर आप देखोगे तो Bank Nifty में, Nifty में ये सारे लेवल्स के ट्रेड एग्जीक्यूट होने के लिए दिए गए थे एंड कुछ मॉर्निंग में आज जो स्टॉक्स है वो भी दिए गए थे। इन स्टॉक्स का रिजल्ट अगर आप जाके देखोगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है। अभी मैं कुछ टाइम के बाद इसके रिटर्न्स भी शेयर करने वाली हूँ। प्लस में हमारा यहाँ से मार्केट स्टार्ट होता है, जहाँ पे हमारा जो प्रीवियस डे अगर आप देख रहे हो लो के पास मार्केट ओपन होता है, यहाँ पर हमें बुलिश इनगल्फिंग मिलता है। ठीक है, और उसके बाद मार्केट में क्या होता है, एक अपसाइड का जो डायरेक्शन है वो हमें नहीं मिलता। अभी सेम चीज हम जाके चार्ट पे समझते हैं। ठीक है, अभी अगर आप यहाँ पर जाके देखते हो चार्ट को at the five minute time frame bank Nifty के चार्ट को, तो आज हमें यहाँ पर क्या समझ में आ रहा है। सी, सबसे पहले तो आपको एक ये चीज यहाँ पर थोड़ा सा समझने की जरूरत है कि प्राइस इस टाइम पे जो है ना वो शॉर्ट टाइम फ्रेम में एक डाउन साइड के फॉल की साइड चल रहा है। जैसे अगर आप यहाँ से देखोगे तो ये एक ट्रेंड लाइन जो है वो डाउन साइड आते हुए हमें दिख रही है। अभी एक डाउन साइड का जो रन है वो चला हुआ है, इसलिए हर रेसिस्टेंस पर और हर एक लेवल पर प्राइस अच्छी तरीके से फॉल दे रहा है। जैसे अगर आप यहाँ पर देखते हो ये जो रन है डाउन साइड का, ये अब कौन से करेक्शन जो है कौन से डेट से स्टार्ट हुआ था, ट्वेंटी फर्स्ट को, क्योंकि ट्वेंटी फर्स्ट को मार्केट ने अपनी जो क्लोजिंग है वो डाउन साइड में दी थी।
उसके बाद अगर आप देखोगे तो प्राइस ने क्या किया है, यहाँ पे जब भी वो कभी अच्छे लेवल्स पे जा रहे हैं, जैसे प्रीवियस डे क्लोजिंग हो गया, प्रीवियस डे के कुछ अच्छे लेवल्स हो गए, रेसिस्टेंस हो गए, तो वहाँ पर जाते के साथ प्राइस ने एक फॉल दे रहा है, ठीक है। वो सेम कंसेप्ट ही आज के प्राइस एक्शन में हमें देखने को मिला, जैसे फॉल लगातार था, अब ये फॉल आ किस तरीके से रहा है, एक अच्छे रेसिस्टेंस लेवल पर जाकर प्राइस बार बार जो है वो डंप किया जा रहा है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पर फॉल आ रहा है, ठीक है। आज के दिन में भी ये सेम ही चीजें यहाँ पे हुई है। जैसे प्रीवियस डे पे हमने सेम चीजें समझी थी ना कि प्राइस ने क्या किया, नीचे ओपनिंग हुई, ओपन होते ही प्राइस अपसाइड मोमेंटम देता है, इस रेंज में आके जो रेसिस्टेंस लेवल था वहाँ से हमें बियरिश इनगल्फिंग देता है एंड डायरेक्ट एक वन साइडेड फॉल यहाँ पर हमें मिलता है थ्री हंड्रेड ऑलमोस्ट पॉइंट्स का। द सेम थिंग इज आज हुई, यहाँ पर अगर आप देखोगे प्राइस में दोबारा से ओपनिंग होती है, दोबारा से प्राइस थोड़ा सा अपसाइड जाने की कोशिश करता है, प्रीवियस डे क्लोजिंग हमारे लिए रेसिस्टेंस बनता है, हमें बियरिश इनगल्फिंग मिलती है और इसी बेसिस पर हमें दोबारा से एक 200 पॉइंट का फॉल यहाँ पर देखने को मिला। द सेम प्राइस एक्शन, यहाँ पर भी क्लोजिंग हमारी ऑलमोस्ट डे एंड के टाइम पे हुई थी। आज क्लोजिंग जो है वो हमारी ओपनिंग के लेवल पर ही हुई है। तो आज लास्ट में क्लोजिंग के बेसिस पे हमें पता चला है कि मार्केट में एक अच्छे बायर्स हैं। इसके अलावा इतने चौपी दिन में जो आप ये देख पा रहे हो कि मार्केट में दोनों upside down side and range bound move था, हमने बहुत अच्छे रिटर्न्स आज लिए ईओडी में। हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो एक बार चार्ट एनालाइज करना कि हम किस तरीके से उस टाइम पे ट्रेड ले रहे थे। ये यहाँ तक प्राइस ने जो है एक मोमेंटम दिया डाउन साइड में। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक इस तरीके से सेलर्स की ट्रैपिंग के बाद हमें यहाँ पर डब्लू पैटर्न का बेस मिल गया था। बेस का हमारा ब्रेकआउट हुआ। ये जो बेस बना इसकी लोकेशन बहुत अच्छी थी क्योंकि अपने सपोर्ट पर ये जो पैटर्न था वो बन रहा था। अब इसमें बेस बना, बेस के बाद हमारे पास इस तरीके से हम वेट कर रहे थे इनसाइड कैंडल का। अब उसके बाद जैसे ही क्या हुआ, हमारे पास ये इस तरीके की कैंडल आई जो हमारा ये प्रीमियम का चार्ट था, हम एटीएम पे एनालिसिस कर रहे थे। So this is the candle जिसपे हमारा ऑलमोस्ट 35 पॉइंट्स का एसएल था और हम काफी अच्छा टारगेट इसमें प्लान कर रहे थे। अगर आप उसके बाद देखोगे तो ये जो इनसाइड कैंडल यहाँ पर फॉर्म हुई, इस इनसाइड कैंडल के बाद प्राइस ने जो है कंटिन्यूएशन ही नहीं दिया और हमें प्रीमियम्स के चार्ट पे भी कोई रन नहीं मिला। प्राइस ने डायरेक्ट डाउन साइड में फॉल दे दिया, बट हालाँकि जो अपनी कैंडल थी ब्रेकआउट कैंडल वो मेंटेन थी, तो हम ट्रेड में हमने ट्रेड में एंट्री नहीं की। उसके बाद प्राइस ने क्या किया, उसके बाद दोबारा से जिस हाई के ऊपर हम वेट कर रहे थे निकलने का, वहाँ का ब्रेकआउट आता है, प्रीमियम्स पर भी ब्रेकआउट आता है एंड ये ब्रेकआउट जो है वो डायरेक्ट एक हंड्रेड पॉइंट्स का रन देता है एंड इवन प्रीमियम्स पे भी हमारे पास ऑलमोस्ट फिफ्टी प्लस पॉइंट्स के जो रन थे वो हमें यहाँ पर दिखे हैं। एंड डायरेक्ट अगर आप देखोगे कुछ चार्ट्स यहाँ पर शेयर हुए हैं। सो ये सेम इस तरीके से Bank Nifty में हमारा फॉर्म हुआ जो हमने ईओडी में ट्रेड किया, क्योंकि राइट टाइम पर अगर आपको एक इंडिकेशन मिल जाता है लाइव मार्केट में कि हम इस तरीके से यहाँ पे इस पैटर्न को ट्रेड कर सकते हैं, तो उससे बेस्ट कुछ नहीं होता। तो वही सारी चीजें अगर आपको सीखनी है, ज्वाइन करना है तो आप ज्वाइन कर सकते हो। पेड ग्रुप का जो भी बाई करने का यहाँ पर एक सिनेरियो है, वो यहाँ पर आपको मिल जाएगा पब्लिक चैनल पर, आप जाके सर्च करोगे तो। ठीक है, अब सेम केस अगर आप Nifty में देखोगे, सो Nifty में क्या होता है, मार्केट दोबारा से डाउन साइड का जो फॉल है ना वो बहुत अच्छी तरीके से दे रहा था। यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पर एक फॉल आता है, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पर दोबारा से ट्रैपिंग होती है क्योंकि यही हमारा एक बाइंग लेवल था। दोबारा से जो ये हमारा बाइंग लेवल है, इसी बाइंग लेवल से दोबारा से एक जो है अपसाइड का मोमेंटम आता है। यहाँ पर दोबारा से एक इनसाइड कैंडल ब्रेकआउट से पहले बनती है एंड दोबारा से एक डाउन साइड में रन आता है। अगर आप देखोगे तो हमारी दो एंट्री है बेसिस पैटर्न्स। एक होता है हमारा कि नेक लाइन का ब्रेकआउट आए, पुल बैक हो और फिर प्राइस गिरे, तो हम ब्रेकआउट के बाद इनसाइड कैंडल देखते हैं। एक हमारी एंट्री होती है कि यहाँ पर ब्रेकआउट देने से पहले हमारी इनसाइड कैंडल यही बन जाती है, तो हम यहाँ पर छोटा सा एसएल प्लान करके भी वो ले सकते हैं। Nifty में जो ये लास्ट में सेटअप बनाना, ये उसी बेसिस पर सेम बना है, तो आप इस तरीके से भी कुछ सेटअप जो है वो बैक टेस्ट कर सकते हो। नाउ अब बात आती है कि कल के लिए हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है ट्रेड करना और किस तरीके से मार्केट जो है वो हमें एक मूव दिखा रहा है। सी मार्केट ने यहाँ पर ना एक तरीके से जो अगर आप देखोगे तो ये सर्कुलर में पैटर्न बनाया है। Whenever price form circular pattern तो वो अपसाइड में काफी अच्छा रन देता है। ये चार्ट रीडिंग का कंसेप्ट बोलता है। This is not my biasness किसी भी चीज के बेसिस पर, लेकिन चार्ट रीडिंग में ऐसी चीजें देखी गई है कि प्राइस अगर इस तरीके से फॉर्म करता है तो काफी अच्छा अपसाइड रन आता है। अब अगर आप ये भी देखोगे so this is a kind of cup and handle pattern. अगर कल Nifty में अब इंपॉर्टेंट क्या है, अगर Nifty कल यहीं पर फ्लैट होके खुलता है और उसके बाद अगर अपसाइड का एक ब्रेकआउट आता है तो हमें काफी अच्छा रन देखने को मिलेगा। ठीक है, अगर गैप अप ही हो जाता है तो हमारे लिए ये लेवल बहुत अच्छा रेसिस्टेंस लेवल है, क्योंकि फॉल भी इसी लेवल से शुरू हो रहा है। ठीक है, तो ये काफी अच्छा रेसिस्टेंस लेवल बनेगा। अगर जो सेलिंग प्रेशर है वो हमें आज के लो के नीचे और इस लेवल से जहाँ पे हमारा एक इनसाइड कैंडल फॉर्म दिख रहा है इसके नीचे ही हमारे लिए एक लेवल बनेगा जिसमें हम डाउन साइड के लिए कैच करेंगे। कैच कैसे करना है, सी ये हमारी डायरेक्शनल हो गई। कैच हमें सिंपल तरीके से करना है। यहाँ पे हमें बियरिश एनगल्फिंग मिलेगी या बेस फॉर्मेशन मिलेगा, हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। यहाँ पर हमें एक रेंज का ब्रेकआउट चाहिए, आइदर डाउन साइड और अप साइड, तो हम वो रेंज का ब्रेकआउट करेंगे। अच्छी सेलिंग हमें इस लेवल के नीचे मिलेगी। सेम केस अगर आप banknifty में यहाँ पर जाके देखते हो, सो banknifty में भी हमें ये बेस अच्छा बना, बट उसके बाद ना इसका कॉन्टिन्यूएशन नहीं आया। अगर आप banknifty में देखोगे so this is this was a good base जो आपको यहाँ पर आज, आज की मार्केट में देखने को मिला। लेकिन लास्ट में क्या किया ना, प्राइस पूरा एक तरीके से चौपी हो गया, ये रेंज प्राइस ने बना दी। अब कल ये रेंज हो गई हमारे लिए इंपॉर्टेंट। ये सेम रेंज अगर बनी रहती है इस तरीके से प्राइस में तो हमें कुछ खास अपसाइड का मोमेंटम इस तरीके से ही मिल सकता है।
एक अच्छा रन, फिर हमारे रेसिस्टेंस से पुल बैक एंड इस पुल बैक के बाद हमारी यहाँ पर अगेन एंट्री एंड डायरेक्ट हम अपसाइड का रन देखेंगे। अगर इसका डाउन साइड का एक जो रन है वो शुरू होता है तो हमारे लिए जो सपोर्ट्स है वो बहुत ज्यादा पास में है। बेटर अगर प्राइस थोड़ा सा गैप अप या थोड़ा सा गैप डाउन ओपन देके ओपन ओपन हो तो क्योंकि ये आज रेंज बाउंड दिन था तो हम उसी डायरेक्शन में जो है प्राइस का मोमेंटम जो है वो जाते हुए देख सकते हैं। सो ये Bank Nifty में एक तरीके से व्यू है, ठीक है। अब इसके अलावा जो भी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स होंगे वो सारे आपको पब्लिक चैनल पर मिल जाएंगे। एंड इस बार की जो Chart Reading Video का पार्ट थ्री आएगा वो बहुत इंपॉर्टेंट आएगा, क्योंकि करंट मार्केट में कुछ ऐसी चीजें हैं जो बहुत सरप्राइजिंगली मूव कर रही है। उस चीज के बारे में आपको भी समझ नहीं आएगा अगर आप बिगनर हो तो, बट जो एक्सपीरियंस्ड है उनको समझ आता है। तो मैं वो सीक्रेट रिवील करने वाली हूँ जो मैंने इतने टाइम से ट्रैक किया है। तो उस पार्ट थ्री वीडियो के लिए इस बार रेडी रहना, अ, थोड़ा सा सरप्राइज भी मिलेगा उसमें आपको। एंड ये Analysis Video है, इसमें हम कल के लिए हमने सारी चीजें इसमें डिस्कस की है। इसके अलावा बाकी जो लर्निंग चार्ट्स है वो EOD में जाएंगे एंड कुछ स्टॉक्स के चार्ट आपको पब्लिक चैनल पर भी जाएंगे। Do subscribe the channel, do share the video with your loved ones. With this thank you so much. Be professional trader and happyfinancialliteracy.